जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Atul Tech Bazaar में। दोस्तों लेटेस्टली लॉन्च हुए तो 5G mobile हमारे पास में है, दोनों ही बजट सेगमेंट में लॉन्च हुए है, Realme C67 5G device और रिसेंटली लॉन्च हुआ POCO M6 5G device। दोनों ही डिवाइस में बैक साइड में पॉलीकार्बोनेट डिज़ाइन मिलता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग डिज़ाइन मिलता है एंड दोनों ही डिवाइस में 50 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर प्रोवाइड किया गया है। Realme C67 में सर्कल लेआउट में कैमरा मिलता है। दोनों ही डिवाइस में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट का सपोर्ट मिलता है। Realme C67 5G device 7.89 mm thickness के साथ में आती है और इसका वेट 190 ग्राम का है, जबकि POCO M6 5G device 8.19 mm thickness के साथ में आती है और इसका वेट 195 ग्राम का है। Realme C67 5G device में पंच होल डिस्प्ले मिलता है। ये 6.72 इंचेस का FHD plus one twenty hertz refresh rate वाला डिस्प्ले, जबकि POCO M6 5G device में मिनी ड्रॉप डिस्प्ले मिलता है। ये 6.74 इंचेस का HD plus display है जो कि 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है। यानी डिस्प्ले आपको C67 5G device में थोड़ा बेटर देखने को मिलेगा। वैसे Realme C67 5G device में पांडा ग्लास प्रोटेक्शन मिलता है, जबकि POCO M6 5G device में गोरिल्ला ग्लास 3 प्रोटेक्शन मिलता है। MIUI 14 के साथ में M6 आता है और Realme UI 4.0 के साथ में Realme C67 device आता है। दोनों में ही Android 13 update installed है। प्राइस को अगर देखें तो दोनों ही डिवाइस में काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है। Dimensity 6100 प्लस वाला 6 nm octa core processor मिलता है दोनों ही डिवाइस में। और यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिवाइस में 5000 mAh की बैटरी मिलती है, लेकिन चार्जिंग यहाँ पे Realme C67 5G device में 33 watt super VOOC charging मिलती है, जबकि POCO M6 5G device में 18 वाट चार्जिंग सपोर्ट करता है। देखते हैं दोनों ही डिवाइस में किसका परफॉर्मेंस बेस्ट में मिलता है।
दोस्तों चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम बूटिंग टेस्ट कर लेते हैं। दोनों ही डिवाइस को हमने सेम टाइमिंग पे रिबूट करने के लिए छोड़ दिया है। आप देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले कौन सा डिवाइस फास्ट प्रोसेसिंग के साथ में रीबूट होता है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। Realme और पोको के अपने अपने यहाँ पे लोगो आ चुके हैं और यहाँ पे दोस्तों MIUI भी आ चुका है POCO M6 5G device में। फाइनली यहाँ पे POCO M6 5G device boot कर गया है। इस बूटिंग टेस्ट में क्लियरली ये विनर बनता है। दोनों ही डिवाइस दोस्तों आप देख सकते हो सेम वाईफाई Realme X7 से कनेक्टेड है। अगला टेस्ट हम यहाँ पे ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं। प्ले स्टोर से हमने इंस्टाग्राम ऐप को सिलेक्ट किया है। अप्रॉक्सीमेटली 50 MB के आसपास की ये ऐप है। अगेन से यहाँ पे थोड़ा सा हमने फास्ट फॉरवर्ड किया ताकि फटाफट से रिजल्ट देखने को मिले। सबसे पहले देखते हैं कि प्ले बटन यहाँ पे किस डिवाइस में देखने को मिलता है। ब्लू कलर का play button Realme C67 5G device में मिलता है, ये विनर बनता है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम डाउनलोडिंग अपलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं one by one. Realme C67 5G device में पहले हमने टैप किया है और फटाफट से यहाँ पे इसका स्कोर देख लेते हैं। Then दोस्तों यहाँ पे POCO M6 5G device में भी हमने टैप कर दिया है और यहाँ पे इसका भी स्कोर फटाफट से हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम टेस्ट जो कर रहे हैं वो इंटीरियर में कर रहे हैं, इसलिए स्पीड थोड़ी यहाँ पे कम मिल सकती है। यहाँ पे डाउनलोडिंग स्पीड आप देख सकते हो Realme C67 device की काफ़ी ज़्यादा मिलती है, अपलोडिंग स्पीड थोड़ी सी कम है। लेकिन यहाँ पे अगर ओवरऑल विनर देखें तो Realme C67 5G device में आपको बेटर 5G speed देखने को मिल जाएगी।
नेक्स्ट दोस्तों काइन मास्टर ऐप के थ्रू हम वीडियो रेंडरिंग speed test करने वाले हैं। उससे पहले परफॉर्मेंस आप देख सकते हो 1440p QHD तक का परफॉर्मेंस दोनों ही डिवाइस में मिलता है। और ये डिवाइस दोस्तों बजट सेगमेंट की डिवाइस है और काफ़ी अच्छा आउटपुट दोनों ही डिवाइस देती है। सेम यहाँ पे हम एक वीडियो सिलेक्ट करने वाले हैं एंड यहाँ पे 1440p 60 FPS max मिलता है, इसलिए दोनों ही डिवाइस में हम यहाँ पे 1440p 60 FPS पे वीडियो रेंडर कर रहे हैं। यहाँ पे ऐड आ चुकी है, दोनों को ही हम सेम टाइमिंग पे स्किप करते हैं। वीडियो रेंडरिंग स्टार्ट हो चुकी है, थोड़ा सा हम यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड करते हैं ताकि फटाफट से रिजल्ट मिले, टाइम यहाँ पे वेस्ट ना हो। और आप देख सकते हो Realme C67 5G device थोड़ा सा पहले यहाँ पे वीडियो रेंडर करके दे देता है, थोड़ा सा अच्छी स्पीड यहाँ पे Realme C67 5G device की मिलेगी। वैसे परफॉर्मेंस दोनों में ही सेम टाइप का मिलने वाला है, एक ही प्रोसेसर यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे CPU थ्रोटलिंग टेस्ट करने वाले हैं एंड इस टेस्ट के थ्रू अब मैक्सिमम यहाँ पे पता चल जाता है गेमिंग मल्टीटास्किंग वगैरह या फिर हार्ड लेबर वर्क आप कर रहे हो तो सीपीयू को कितना थ्रोटल करना पड़ता है। मिनिमम फाइव मिनट लगते हैं, थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है। ग्राफ आप देख सकते हो POCO M6 5G device में थोड़ा सा बेटर देखने को मिल रहा है। Yellow line Realme sixty seven five G device में आपको देखने को एक दो मिलती है। वो यहाँ पे हम जूम करें तो 92 वर्सेस 95 का स्कोर आता है। थोड़ा सा यहाँ पे POCO M6 5G device आगे बढ़ता है। वैसे 19-20 का ही डिफरेंस है, परफॉर्मेंस दोनों में ही सेम ही मिलने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे हम ऐप ओपनिंग टेस्ट करने वाले कुछ डेली यूजेस की app, online offline app, game को हमने सिलेक्ट किया है। सिस्टम ऐप कैमरा को पहले ओपन करके देखते हैं। POCO M6 5G device ने इस ऐप को सबसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट तो एंड टू बेंचमार्क स्कोर को ओपन करते हैं और फटाफट से देख लेते हैं कौन सा मोबाइल सबसे पहले से ओपन करता है। POCO M6 5G device ने इससे पहले ओपन किया है, बट थोड़ा सा बेटर आपको AnTuTu benchmark score Realme C67 5G device में मिलेगा। CPU GPU score यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली पास पास ही देखने को मिलेगा। वैसे मैं फिर से बोलता हूँ परफॉर्मेंस ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। यहाँ पे नेक्स्ट टेम्पल रन गेम को ओपन कर लेते हैं, देखते हैं सबसे पहले प्ले बटन हमें किस डिवाइस में देखने को मिलता है। दोनों ही डिवाइस ने सेम टाइमिंग पे भाई इस गेम को ओपन किया है। नेक्स्ट कैंडी क्रश गेम को ओपन करते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से आप इसे खेल सकते हो। और फाइनल यहाँ पे Realme C67 5G device ने इसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट यहाँ पे हम कृष्णा गेम को ओपन करते हैं, देखते हैं कौन सा मोबाइल इसे फास्टली फास्टली ओपन कर पाता है। यहाँ पे दोस्तों Realme C67 5G device ने इससे पहले बूट कर दिया है, पहले ओपन कर दिया है। नेक्स्ट यहाँ पे लूडो किंग गेम को ओपन करते हैं, देखते हैं कौन सा मोबाइल इससे फर्स्टली ओपन करता है। अगेन से दोस्तों यहाँ पे Realme C67 5G device ने इससे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट यूट्यूब ऐप को ओपन करते हैं। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा ऐसे वीडियो के लिए। यहाँ पे POCO M6 5G device ने इससे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट क्रोम ब्राउज़र को ओपन करते हैं और इसे भी POCO M6 5G device ने पहले ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों ऑनलाइन शॉपिंग है फ्लिपकार्ट को ओपन करते हैं और Realme C67 5G device ने इससे पहले ओपन किया। एक और ऑनलाइन शॉपिंग ऐप अमेजोन को ओपन करते हैं। यहाँ पे POCO M6 5G device ने इसे पहले ओपन कर लिया है। बैकग्राउंड में सारी ऐप रनिंग है, आप यहाँ पे देख सकते हो। फटाफट से रैम मैनेजमेंट चेक करते हैं।
तो ये थे दोस्तों दोनों ही मोबाइल के बीच में full comparison plus deepest deepest speed test. और यहाँ पे आपने देखा होगा ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम प्रोसेसर है डायमेंसिटी 6100 प्लस वाला, एंड थोड़ा मोर यहाँ पे ऑप्टिमाइजेशन आपको रैम मैनेजमेंट में अच्छा देखने को मिलेगा पोको में, क्योंकि रैम मैनेजमेंट यहाँ पे बेटर मिलता है Realme C67 डिवाइस में। बट कुछ ऐसे फीचर्स है Realme C67 5G डिवाइस में जो कि पोको से बेटर है, जैसे कि यहाँ पे चार्जिंग आपको अच्छी मिल जाती है, 33 वॉट की सुपर वूक चार्जिंग मिलती है। यहाँ पे डेढ़ घंटे से पहले ये मोबाइल चार्ज हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पे काफ़ी बढ़िया आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है, कैमरा भी थोड़ा सा बेटर मिलता है। But POCO M6 5G device भी काफ़ी यहाँ पे एग्रेसिव प्राइसिंग के साथ में लॉन्च है भाई, अंडर 10K से भी कम, यानी 9499 में आपको एक 5G मोबाइल मिलता है, वो भी डायमेंसिटी 6100 प्लस प्रोसेसर के साथ में। तो ये काफ़ी बढ़िया बात है। Realme C67 5G डिवाइस का प्राइस four one twenty eight G B का जो है वो 12,000 के आसपास से डिस्काउंट वगैरह लेके। तो यहाँ पे दोनों ही डिवाइस, दोनों ही कंपनी ने काफ़ी बढ़िया स्पेक्स के साथ डिवाइस मार्केट में लॉन्च की है, जो कि एक 5G डिवाइस है बजट सेगमेंट की। यहाँ पे दोस्तों दोनों ही डिवाइस के रिगार्डिंग हमने डीप रिव्यू बनाया है, चैनल पे अवेलेबल है, एंड स्क्रीन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी लिंक मिल जाएगी। कोई डाउट, कोई क्वेश्चन आपको इन दोनों ही मोबाइल के रिगार्डिंग है, सिंपली आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वैसे अपने बजट के हिसाब से आप दोनों ही डिवाइस को सेलेक्ट करके परचेस कर सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए, वंदे मातरम।